आदाब, उर्दू खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले पेश है सुर्खियाँ। रियासत भर में सादगी से मनाई गई तेलंगाना की योम तासीस तकारीब। प्रगति भवन में चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव और अजला में वज़रा ने लहराया कौमी परचम। कोरोना के खिलाफ जिद्दोजहद करते हुए माशी निज़ाम को मुस्तहकम करने का अहद। वज़ीर आज़म मोदी का सी आई आई की एक सौ पच्चीसवीं सालाना तकरीब से खिताब। मुल्क भर में गुज़श्ता चौबीस घंटों के दौरान आठ हज़ार एक सौ इकहत्तर कोरोना वायरस के मुस्बत केसेस। मरीजों की सेहतमंद होने की शरह में काबिल लिहाज इजाफा। और सख्त व मेहनत जिद्दोजहद से मकसद में कामयाब होने तुलबा को मशवरा। राजभवन में तुलबा में असनाद व तौसी नामों की तकसीम, गवर्नर का खिताब। रियासत भर में तेलंगाना की योम तासीस की तकरीब मनाई जा रही है। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव प्रगति भवन में कौमी परचम लहराया। इससे कबल चीफ मिनिस्टर के नामपल्ली के गन पार्क में तेलंगाना के शहीदों को खिराज पेश किया और राजभवन में गवर्नर तमिलसाई सुंदरराजन से मुलाकात की और गवर्नर को योम तासीस और इनकी सालगिरह की मुबारकबाद पेश की। टी आर एस के सदर दफ्तर तेलंगाना भवन में भी रियासत के योम तासीस तकारीब का एहतमाम किया गया। राज्यसभा रुकन पार्टी के सेक्रेटरी जनरल डायरेक्टर के केशव राव ने कौमी परचम कुशाई की। पार्टी कायदीन और कारकुनों की कसीर तादाद ने इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया। कांग्रेस के सदर दफ्तर गांधी भवन में पी सी सी सदर उत्तम कुमार रेड्डी ने कौमी परचम लहराया। बीजेपी के रियासती सदर व रुकन पार्लियामेंट बंडी संजय कुमार ने गन पार्क पर शहीदों को खिराज पेश किया। बाद पार्टी दफ्तर में कौमी परचम लहराया। तेलंगाना कानून साज कौंसिल के चेयरमैन जी सुखवेंद्र रेड्डी ने और असम्बली में स्पीकर श्रीनिवास रेड्डी ने कौमी परचम लहराया। इसी तरह चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने सेक्रेटरीट डी आर के भवन में बीजेपी के दफ्तर में additional director general Govind Singh ने कौमी परचम लहराया। उधर अजला में भी योम तासीस तेलंगाना की तकरीब मनाई गई। तेलंगाना भर में आज रियासत के योम तासीस तकारीब का एहतमाम किया गया। सादगी से मनाई गई इस तकरीब में रियासती उज़रा, अवामी मुंतखबा नुमाइंदे और ओहदेदारों ने शिरकत की। पेश है एक रिपोर्ट। रियासत भर के तमाम ज़िले कलेक्ट्रेट्स में आज योम तासीस तेलंगाना की तकारीब का एहतमाम किया गया। इस तकरीब में रियासती उज़रा ने अपने अपने ज़िले में कौमी परचम लहराया। ज़िले कलेक्ट्रेट्स के अलावा अवामी मुंतखबा नुमाइंदा और ओहदेदारों ने इस तकरीब में शिरकत की।
सिद्दीपेट में वज़ीर फाइनेंस हरीश राव ने कौमी परचम लहराने के बाद मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि कोरोना वायरस जैसे आफात समावी के बावजूद रियासती हुकूमत अवामी बहबूद की स्कीमात पर अमल कर रही है।
వచ్చే సంవత్సరానికి గోదావరి జలాలు సిద్దిపేట నేలను ముద్దాడుతాయని చెప్పి మనం ఆ రోజు మాట్లాడుకున్నాం. ఈ రోజు ఆ కళ సాకారమైంది. మొన్ననే అత్యంత ఎత్తైన ప్రాంతం ఆరు వందల పద్దెనిమిది మీటర్ల ఎత్తులో ఉండే కొండపోచమ్మ సాగర్కు గౌరవ ముఖ్యమంత్రి చంద్రశేఖరరావు గారి చేతుల మీదుగా గోదావరి జలాలు విడుదల చేసుకున్న విషయం కూడా మీ అందరికీ తెలుసు.
संगारेड्डी कलेक्ट्रेट में वज़ीर दाखिला महमूद अली, निर्मल कलेक्ट्रेट में वज़ीर जंगलात इंद्र किरण रेड्डी, मेदक ज़िले में वज़ीर अफजाइश व मवेशियाँ श्रीनिवास गौड़ ने कौमी परचम लहराया। खम्मम में मुनक़िदा तकरीब में वज़ीर ट्रांसपोर्ट पी अजय कुमार ने शहर में वाक़ तेलंगाना तल्ली के मुजस्समे और शहीदों की यादगार पर खिराज पेश किया। उन्होंने कहा कि अवाम की ज़रूरियात को हुकूमत पूरा कर रही है। किसानों को काश्त के लिए पानी का इंतज़ाम किया गया और इनकी फसलों को अकल तरीन कीमतें अदा करते हुए हुकूमत खरीदी कर रही है। वज़ीर सेहत ईटाला राजेंद्र ने पेद्दापल्ली ज़िले में महबूब नगर में श्रीनिवास गौड़, सूर्यापेट में जगदीश्वर रेड्डी, करीमनगर में कमलाकर रेड्डी ने कौमी परचम लहराया और रियासत के हुसूल के लिए जानों की कुर्बानी देने वालों को खिराज अकीदत पेश किया। योम तासीस तेलंगाना के मौके पर जगतियाल ज़िले मुस्तखिर पर वज़ीर समाजी बहबूद के ईश्वर ने खिराज पेश किया। बाद अज़ा ज़िले कलेक्ट्रेट में कौमी परचम लहराया। निज़ामाबाद ज़िले कलेक्ट्रेट में वज़ीर हाउसिंग प्रशांत रेड्डी ने कौमी परचम लहराया और रियासत की अवाम को योम तासीस की मुबारकबाद दी। इस मौके पर खिताब करते हुए प्रशांत रेड्डी ने अवाम से अपील की कि वह हुकूमत के स्कीमात से मुस्तफ़ीद हो। वनपति ज़िले मुस्तखिर पर वाक़ पॉलिटेक्निक कॉलेज ग्राउंड में तेलंगाना की शहीदों की यादगार के पास वज़ीर ज़राअत निरंजन रेड्डी ने खिराज पेश किया। बाद ज़िले कलेक्ट्रेट में कौमी परचम लहराया। इस मौके पर वज़ीर ज़राअत ने ज़िले से ताल्लुक़ रखने वाले एक सौ पैंतालीस अफराद में कल्याणा लक्ष्मी और शादी मुबारक स्कीम के चेक्स तकसीम किए। ज़िले आदिलाबाद में योम तासीस तेलंगाना तकरीब मनाई गई। आदिलाबाद कलेक्ट्रेट में गवर्नमेंट गंपा गोवर्धन ने कौमी परचम लहराया और पुलिस की सलामी ली। इस मौके पर गोवर्धन ने खिताब करते हुए कहा कि गरीबों के लिए हुकूमत ने कई स्कीमात शुरू किए हैं। उन्होंने ज़िले में अमल होने वाले फलाई स्कीमात की तफसीलात पेश की। आसिफाबाद ज़िले मुस्तखिर पर मुनक़िदा योम तासीस तकारीब में गवर्नमेंट विप गांधी ने शिरकत की। मुत्तहिदा वरंगल ज़िले में योम तासीस तकरीब मनाई गई। वरंगल रूरल ज़िले कलेक्ट्रेट में ई दयाकर राव और महबूबाबाद में वज़ीर सत्यवती राठौड़ ने शिरकत की। वरंगल अर्बन ज़िले कलेक्ट्रेट में रुकन असम्बली बी विनय भास्कर ने कौमी परचम लहराया। इस तरह जनगांव भूपालपल्ली मुल्क में मुनक़िदा तकारीब में government whip Venkateswarlu Bhanu Prasad S M Prabhakar ने शिरकत की और शहीदों को खिराज पेश किया।
विकाराबाद जिले कलेक्ट्रेट में डिप्टी स्पीकर पी पद्मा राव ने कौमी परचम लहराया। इससे कबल शहीदों को खिराज पेश किया। बाकी अजला में मुकामी रुकन असम्बली, अरकान कौंसल और दीगर अवामी मुंतखबा नुमाइंदों ने योम तासीस तेलंगाना तकरीब में शिरकत की। Bureau report, Doordarshan news. Telangana के गवर्नर तमिलसाई सुंदरराजन को मुख्तलिफ कायदीन ने सालगिरह की मुबारकबाद पेश की। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव, रियासती उज़रा, चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार और दूसरों ने राजभवन में गवर्नर से मुलाकात करते हुए सालगिरह की मुबारकबाद दी। इसी दौरान राजभवन में गवर्नर तमिलसाई सुंदरराजन ने कोविड 19 और लॉकडाउन पर यूनिवर्सिटी के तुलबा में तहरीरी मुकाबलों का एहतमाम किया गया था। कामयाब तुलबा और तालिबात में आज गवर्नर के हाथों असनाद और तौसीनामे दिए गए हैं। इस मौके पर गवर्नर तुलबा से खिताब करते हुए कहा कि वो सख्त मेहनत और जिद्दोजहद से अपने मकसद में कामयाबी हासिल करें। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि कोरोना वायरस की वजह से तबाह होने वाली मईशत को मुस्तहकम करने ही हुकूमत का अहम निशाना है। माशी निज़ाम को दोबारा बहाल करने के इकदाम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस के इस कठिन वक्त में हुकूमत ने जो फैसले लिए ये माशी निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए सूदमंद साबित होंगे। उन्होंने उम्मीद जाहिर की है कि यकीनी तौर पर मुल्क की जी डी पी में इजाफा होगा। लॉकडाउन की वजह से आर्जी तौर पर बंद कंपनियों को दोबारा खोलने के लिए अहम इकदाम करने का ऐलान किया। कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के एक सौ पच्चीसवीं योम तासीस के मौके पर मुनक़िदा तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने शिरकत की। वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए मुनक़िदा इस प्रोग्राम में खिताब किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि लॉकडाउन से इन अनलॉक में आ गए हैं। उन्होंने लॉकडाउन का सही वक्त पर सही फैसला किया था। एम एस एम ई को बहाल करने के इकदाम किए जा रहे हैं। आत्मनिर्भर पैकेज से तवील मुद्दत में जी डी पी में इजाफा किया जा सकता है। रोजगार के मौके में इजाफा करने के लिए इस्लाहात की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस से पैदा होने वाले बहरान का सामना करने के लिए आत्मनिर्भर भारत पैकेज का ऐलान किया गया है, जिससे छोटे और मुतवस्सित तर्ज की सनअतों की हौसला अफजाई की जाएगी। इस तकरीब में पीरामल ग्रुप के चेयरमैन अजय पीरामल, आईटीसी लिमिटेड के सीएमडी संजीव पुरी, बायोकॉन के सीएमडी किरण मजूमदार शाह, एसबीआई के चेयरमैन रंजीश कुमार, कोटक महिंद्रा के सीईओ उदय कोटक, सीआईआई के सदर विक्रम भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि गरीब कल्याण योजना स्कीम के तहत चौहत्तर करोड़ अफराद को ग़िज़ाई अजनास फराहम किया जा रहा है। तकरीबन तीन करोड़ माइग्रेंट लेबर्स में मुफ्त राशन तकसीम किया गया। मुल्क भर में गुज़श्ता चौबीस घंटों के दौरान आठ हज़ार एक सौ इकहत्तर कोरोना वायरस के मुस्बत केस दर्ज हुए हैं, जिससे मुल्क में वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख अट्ठानवे हज़ार सात सौ छः हो गई है। गुज़श्ता चौबीस घंटों के दौरान दो सौ चार अमवातें हुई है। मरने वाले अफराद की तादाद पाँच हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे हो गई है। इसी दौरान तेलंगाना में गुज़श्ता रोज़ कोरोना वायरस के चौपन नए केसेस दर्ज हुए। ये तमाम मुतासिरीन रियासत से ताल्लुक़ रखने वाले। इसी दौरान वज़ारत सेहत के जॉइंट सेक्रेटरी लव अग्रवाल ने बताया कि मुल्क में कोरोना वायरस के मरीजों के सेहतमंद होने की शरह अड़तालीस अशारिया सात फीसद है। अब तक पचानवे हज़ार दो सौ सत्ताईस मरीज डिस्चार्ज हो गए हैं। लव अग्रवाल ने कहा कि रियासतों में कोरोना वायरस के असरात किस तरह इसका जायजा लेने हुकूमत से ख्वाहिश की गई है। वेदर। तेलंगाना में मौसम अचानक तब्दील हो गया और रियासत के कई मकामात पर बारिश हुई है। तेलंगाना में 8 जून को मानसून की आमद का इम्कान है। हैदराबाद के महकमे मौसमियात के हेड नागरत्ना ने ये बात बताई। रियासत भर में कई मकामात पर आज और कल तेज़ हवाओं के साथ बारिश पड़ने की पेशकशी की गई है। ख़ासतौर पर विकाराबाद, रंगारेड्डी, मेदक, सिद्दीपेट, मेडचल, मलकाजगिरी, भुवनगिर, हैदराबाद, महबूबनगर, नागर कर्नूल, वनपति, गदवाल के कई मकामात पर बारिश हो सकती है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने लॉकडाउन की वजह से मुलतवी होने वाले मुख्तलिफ इम्तिहानात की तारीख का ऐलान किया है। गुज़श्ता साल जारी करदा command higher secondary level junior engineer examination, stenographer grade C D और दीगर इम्तिहानात के अलावा जारिया साल जारी करदा sub inspector in Delhi police and C R P F junior Hindi translator, senior translator के इम्तिहानात अगस्त सत्रह से सत्रह अक्टूबर तक मुख्तलिफ अयाम में मुनअकिद करने का ऐलान किया है। और आखिर में अहम खबरों के साथ ये खबरनामा यहीं खत्म होता है। शब खैर। रियासत भर में सादगी से मनाई गई तेलंगाना की योम तासीस तकारीब। प्रगति भवन में चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव और अजला में वज़रा ने लहराया कौमी परचम। कोरोना के खिलाफ जिद्दोजहद करते हुए माशी निज़ाम को मुस्तहकम करने का अहद। वज़ीर आज़म मोदी का सी आई आई की एक सौ पच्चीसवीं सालाना तकरीब से खिताब। मुल्क भर में गुज़श्ता चौबीस घंटों के दौरान आठ हजार एक सौ इकहत्तर कोरोना वायरस के मुस्बत केसेस। मरीजों के सेहतमंद होने की शरह में काबिल लिहाज इजाफा। और सख्त व मेहनत जिद्दोजहद से मकसद में कामयाब होने तुलबा को मशवरा। राजभवन में तुलबा में असनाद व तौसी नामों की तकसीम। गवर्नर का खिताब।